छोटू बच्चों गवार वो अपने मन को और गवार बोलते हुए बोल रहा है कि हाथी को तूने शासन किया, अर्थात मैंने जो काम ना करने के लिए कहा था उसको तो तूने किया।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Ashish Dhawal चैनल पे। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ चैप्टर नंबर फाइव, जो कि है वीर रस के कवित्त, जो कि भूषण के द्वारा लिखा गया है। और इनका जन्म हुआ था 1613 के अंदर और इनकी मृत्यु हुई थी 1715 के अंदर। दोस्तों, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ, अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो पसंद आए या फिर आपको आगे भी वीडियो देखनी है और कोई वीडियो देखनी है इससे रिलेटेड या फिर आगे के जो चैप्टर्स होते हैं वो देखने हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दे लगा दबा देना हमारी सब वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ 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 इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो हम स्टार्ट करते हैं द्वितीय काल के श्रृंगार, इनका कवि परिचय देख रहे हैं। सबसे पहले हम द्वितीय काल के श्रृंगार प्रधान काव्य सरिता में वीर रस की प्रबल धारा बहाने वाले कवि कवि भूषण का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था, कानपुर जिले के तिकवापुर नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम रत्नाकर त्रिपाठी था और इनका मूल नाम घनश्याम था। भूषण की उपाधि तथा इन्हें भूषण की उपाधि मिली थी और इन्हें छत्रपति शिवाजी या छत्रसाल महाराजा के दरबार में विशेष सम्मान भी प्राप्त हुआ था। फिर उसके बाद में कवि भूषण की रचनाओं में शिवराज भूषण, छत्रसाल दशक, शिववामनी, भू भूषण हजारा या फिर भूषण उल्लास आदि का उल्लेख किया गया है। उनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध रचना शिवराज भूषण है, जो कि भूषण की रचनाओं में राष्ट्रीयता की भावना, भूषण की रचनाओं में क्या देखने को मिलता है, राष्ट्रीयता की भावना, वीर रस के उद्गार या ओज गुण का विशिष्ट वैशिष्ट्य है। और कवि की वाणी देशवासियों के लिए आज भी प्रेरणादायी है। उसके बाद में प्रस्तुत पाठ में कविकर भूषण के पांच कवित पांच कवित्त लिखे हैं, जिसमें शिवाजी शिवाजी जब युद्ध के लिए प्रस्थान करते हैं तो संसार भर में खलबली मच जाती है और धूल के गर्द से सूर्य तारे जैसा लगने लग जाता है और समुद्र थाली में रखे हुए पारे के समान प्रतीत होता है। औरंगजेब के दरबार में समुचित सम्मान न पाकर क्रोध में उबलते हुए शिवाजी का रौद्र लाल रौद्र लाल मुख देखकर औरंगजेब का मुख काला रंग काला रंग का हो जाता है और सिपाहियों का मुख भय से पीले रंग का पड़ जाता है। फिर शेषनाग शेषनाग विधाता करता करतार है जो कि, और यमराज के दायित्वों को असल में शिवाजी निभाते हैं। और शिवाजी का शत्रुओं पर आधिपत्य ऐसा है कि इंद्र का जैसे जम्बासुर जो कि वायर एक वो क्या था राक्षस था, और जैसे बाड़वा बाड़वानल यानी बाड़वानल यानी क्या बोलते हैं, समुद्र में आग लगने वाली आग का सागर के ऊपर होता है, और रावण का दावण, दाम का रावण के ऊपर होता है और वायु का बादलों के ऊपर होता है, शंकर का महा कामदेव के कुल कामदेव पर होता है, परशुराम का सहस्त्रबाहु पर होता है और दावाग्नि का वृक्षों पर होता है और चीते का मृगझुंड पर होता है, समूह पर मृगझुंड के समूह पे होता है और शेर का हाथियों के समूह पे होता है और प्रकाश प्रकाश का अंधकार पे होता है, श्री कृष्ण का कंस पे होता है और इसी प्रकार शिवाजी की तुलना भी गरुड़, सिंह, इंद्र, बाज, सूर्य से की गई है। और कवि मानता है कि सूर्य के समान नवखंड भूमंडल पर सर्वत्र शिवाजी का वर्चस्व रहेगा, वर्चस्व है। फिर उसके बाद में वीर रस के कवित्त इस चैप्टर का नाम है और सजी सजी चतुरंग सैन, सजी यानी सजी, सजना, चतुरंग सैन यानी चार अंगों वाली सेना जैसे कि हाथी, घोड़े, रथ और पैदल। अंग में उमंग धरी यानी शरीर में, शरीर में उमंग धरी यानी कोई इच्छा या कोई उमंग रख के, धरी यानी रख के, सरजा शिवाजी, तो शिवाजी की सेना सजी चतुरंग सैन अंग में, अंग में उमंग धरी, अंग में उमंग यानी शरीर में थोड़ी उमंग रख के शिवाजी की चतुरंगी सेना सजी। सरजा शिवाजी जंग जीतन चलाते हैं। सरजा शिवाजी यानी शिवाजी की उपाधि दी गई है सरजा। शिवाजी जंग जीतन चलाते हैं। सरजा शिवाजी जंग जीतन यानी जंग जीतने के लिए चलत है यानी चलते हैं। सरजा शिवाजी जंग जीतने के लिए जा रहे हैं। और भूषण भनद नाद बेहद नगरन के, भूषण भनद यानी भूषण कहता है, भूषण भनद यानी कहता है, नाद बेहद नगरन के यानी नाद बेहद यानी बसते हैं, नगर यानी नगरों के। तो भूषण जी कहते हैं कि जो नगरों के जो नाद होते हैं यानी जो नगाड़े होते हैं वो बज रहे हैं। उसके बाद में नदी नद मद गैबरन के रलत है, नदी नद मद, नदी नद मद गैबरन के लत दलत है। मद यानी पसीना होता है और गैबरन, गैबरन यानी हाथियों के, दलत यानी आ, मतलब बह रहा है, और नदी नद यानी नदी नाले बन रहे हैं किस चीज़ के, हाथियों के जो कान पे, कान के नीचे से या उनकी बॉडी से जो पसीना निकल रहा है उससे नालियाँ बन गई है और नदियाँ नाले बहने लग गए हैं उस पसीने से। और एल फेल खेल भेल खलक में गेल गेल, एल फेल यानी फैल फैल कर हाथी चल रहे हैं, हाथी घोड़े जो भी हैं वो फैल फैल कर चल रहे हैं। खेल भेल यानी आ, मतलब एक दूसरे से टकराते हुए चल रहे हैं। और खलक में घेल गेल, खलक में गेल गेल यानी रास्ते में रास्ते रास्ते में वो एक दूसरे से टकराते हुए भिड़ते हुए चल रहे हैं। उसके बाद में गज की ठेल पेल सेल उछलत है, गज की ठेल पेल से यानी गज के भिड़ते भिड़ते चलने से या फिर आगे बढ़ने से सेल उछलत है यानी सैल यानी पहाड़, सैल यानी पहाड़ और उछलत है यानी उ, मतलब उखड़ जाते हैं। ऐसा लगता है कि गज जो हाथी चल रहे हैं उनके चलने के कारण जो सैल यानी पहाड़ है वो उखड़ जा रहे हैं, उखड़ रहे हैं सारे के सारे पहाड़। फिर उसके बाद में तारा सो तरनी धुरी धरा में लागत जिमी, तारा सो तरनी तारे का जैसा, तरनी यानी सूर्य, धुरी धरा यानी धूल मिट्टी में, लागत जिमी, जिमी आ, जैसा लगता है, लागत यानी लगता है, जिम यानी जिम यानी जैसा। तो तारे का जैसा तरनी यानी सूर्य धूरी दरा में लागत जिमी। तो सूर्य है वो धूल उड़ रही है उनके जाने से, तो सूर्य उनकी जो धूल हो रही है उसके कारण तारे का जैसा लग रहा है। फिर उसके बाद में थारा पर पारा पारावार यो हलत है, और जो समुद्र है उसके ऊपर भी मिट्टी एकदम जम गई है, तो वो एकदम आ, मतलब ब्राउन कलर का हो गया है। तो ऐसा लग रहा है उसको देखकर थारा पर यानी थाली पर, पारा जो पारा होता है मरकरी, वो पारावार यो हालत है, मतलब पारा हिल रहा है उसको समुद्र को ऐसे देखकर लग, देखकर ऐसा लगता है कि जैसे मान लो थाली के ऊपर पारा ऐसे हिल रहा हो, है ना। फिर उसके बाद में सबन के ऊपर ठाडो रहीबो के जोग, सबन के ऊपर ठाडो रहीबो के जोग यानी सबके ऊपर, ठाडो रहीबो के जोग यानी सभी के ऊपर खड़े रहने के योग्य है, है ना। तो सभी के ऊपर जो खड़े रहने के योग्य है, ताही खड़ो कियो, उसको खड़ा किया। हजारिन के नियर, छः हजारिन के नियरे यानी छः हजार जो सैनिकों सैनिकों का समूह था, एक पद था, उनके पास में या उनके आगे उनको खड़ा किया। किसको? शिवाजी को। जानी गैर मिसिल, ऐसा जान के कि ये मेरी आ, क्या बोलते हैं मतलब अपमान कर रहे हैं, अपमानजनक महसूस करके आए, महसूस कर रहे हैं, मतलब जैसी शिवाजी ने अपमानजनक महसूस किया तो गुस्सीले गुस्सा, गुस्सीले यानी गुस्सा हो गए, गुस्सा धरी मन मन में उनके गुस्सा हो गया बहुत ज़्यादा। फिर किनो न सलाम, ना तो किसी को सलाम किया, किनो न सलाम यानी किसी को सलाम नहीं किया, न वचन बोले सियरे, ना ही कोई मीठा या मृदु वचन बोला किसी को। फिर उसके बाद में भूषण भनत महावीर बलकंत लग क्यों, भूषण कहता है, भूषण यानी भूषण भनत यानी कहते हैं महावीर बलकन लग क्यों, महावीर है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए, बलकन लग गए यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। उसके बाद में आ, मतलब बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो गए। उसके बाद में सारी पातशाही के उड़ाए गए जीरे, सारी पातशाही यानी जितने भी वहाँ पे पातशाही यानी जो मुगल सैनिक थे उनके उड़ाए गए जियर यानी उनको प्राणमुक्त कर दिया, यानी उनके मतलब एकदम प्राणी उड़ा दिए। फिर तमकते उनको गुस्सा आया था, गुस्से से जैसे उनके प्राणी उड़ गए हो सारे के सारे सैनिकों के। फिर तमकते लालमुख शिवा को निरखी बहे, और तमकते लालमुख यानी इस ऐसे इस गुस्से से, इससे लालमुख शिवा को निरखी बहे, लालमुख हो गया किसका? शिवाजी का। आ, इससे शिवाजी का मुख लाल हो गया, निरखी भय यानी लाल सा दिखने लगा। फिर उसके बाद में श्यामुख नौरंग, श्यामुख नौरंग यानी औरंगजेब जेब, नौरंग यानी औरंगजेब जो थे उनका मुख श्यामुख यानी काले रंग का हो गया, और सिपाह का मुख हो गया पियर यानी पीले रंग का, सिपाहियों का पीले रंग का मुख हो गया। फिर उसके बाद में तेरे ही भुजानी पर भूतल को भार, अब उनके आ, मतलब आ, शिवाजी की है ना क्या बोलते हैं कि जो अच्छाई है उनको वर्णन करते हुए भूषण जी कह रहे हैं कि तेरे ही भुजाओं पर भूतल को भार यानी जो धरती है उसका भार सारा का सारा टिका हुआ है तेरी भुजाओं पर। कहने को तो कहीबे को तो कई वो को यानी कहने को तो शेषनाग, दिगनाग और हिमाचल है, मतलब हिमाचल, शेषनाग, दिगनाग ऐसा माना जाता है कि इन्हीं की कंधों के ऊपर किसका टिका हुआ है, धरती का पूरा भार टिका हुआ, लेकिन वो कहने की बातें हैं ओनली। फिर उसके बाद में तेरह तेरह अवतार यानी जो शिवाजी है उनका अवतार हुआ है जग पोषण यानी संसार का पोषण करने के लिए, भरणहार, जग उन सरकार का पोषण करने के लिए और उनका पेट भरने के लिए, संसार का पेट भरने के लिए। फिर उसके बाद में कछु करतार को न तमदि अमल है, कछु करतार यानी जो वो मतलब कार्य विधाता होता है, जो भगवान होता है, कछु करतार को कुछ भी नहीं, कछु यानी कुछ भी नहीं, करतार यानी भगवान का न तमदि अमल है, इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं है, कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है इसके अंदर। शाही तने सज्जा, शाही तने सज्जा समर्थ शिवराज कवि, शाही तने यानी शाहजी के बेटे, शाही तने यानी शाहजी के बेटे, शाही यानी शाहजी के, तने यानी बेटे, सरजा यानी शिवजी, समर्थ है चार, समर्थ है यानी समर्थ है, शिवराज कवि, शिवराज जो उनके बेटे हैं वो हर तरीके से क्या है, समर्थ है। भूषण कहत, भूषण कहता है कि, भूषण जी कहते हैं कि जीवो तेरो ही सफल है, जो शिवाजी है उनका ही जीना केवल क्या है, सफल है, जीवो तेरो ही सफल है यानी जीना तेरा ही सफल है, भूषण ऐसा कहते हैं। फिर उसके बाद में तेरो करपाल, शिवाजी का जो करपाल है, तेरो करपाल यानी उसका जो तलवार है, उसकी जो तलवार है करे यानी करती है, मलेच्छन यानी जो मुगल है उनका काल यानी विनाश करती है। तेरी जो तलवार है वो मुगलों का काल करती है, मुगलों का मतलब एक तरीके से मृत्यु करती है, उनका श्रृंगार करती है। बिन काज होत काल बदनाम है, बिन काज यानी बिना किसी कार्य के, होत यानी होता है, काल यानी काल, बदनाम यानी बदनाम होना, धरातल है, बदनाम धरातल है, काल बदनाम धरातल है, बिना किसी काम के धरती पर जो है वो काल है, बदनाम है कि मतलब वही है सारे के सारे उन वही काल के रूप में आ, काल सबका बन के आता है, ऐसा करके उसका फालतू के ही मतलब ऐसे ही वो हो रहा है, बदनाम हो रहा है वो तो काल फालतू में ही बदनाम है, जो असली है वो तो कौन है, शिवाजी है। फिर उसके बाद में इंद्र जी में जंपर, अब ये इसकी तुलना की है जो शिवाजी है उनकी तुलना कर रहे हैं कि जिस प्रकार से इन सब का दावा होता है किसी एक चीज़ पर, जैसे जिमी इंद्र जिमी जंपर, इंद्र का जैसे होता है जम्बासुर जो राक्षस था उसके ऊपर, उसी प्रकार से जो शिवाजी है उनका भी किस पे जो बादशाही है उनके ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव है यानी प्रभाव है उनके ऊपर, सारे के सारे के ऊपर क्या है, शिवाजी। इंद्र जी में जंपर, इंद्र का जैसे है, जिमी यानी जैसे, जम्ब यानी जम्बासुर पर, बाड़वा यानी समुद्र में लगने वाली आग जो अंब पर, अंब यानी बादल के ऊपर या फिर मान सकते हैं जल के ऊपर, बाड़वा यानी समुद्र में लगने वाली आग का जैसे किस पे है, वहाँ पे जो पानी है उसके ऊपर या फिर बादलों के ऊपर होता है। फिर बादल या पानी दो को दोनों कुछ भी बोल सकते हैं। इंद्र का जैसे जम्बासुर पर है और बाड़वा का जैसे है बादलों पर या फिर पानी पर, समुद्र के पानी पर। <clears throat> फिर उसके बाद में रावण सदम्ब पर, रावण का जो कुल है, सदम्ब यानी कुल पर रघुकुल राज है यानी श्री राम जी हैं। रावण के कुल पर क्या है, श्री राम जी का प्रभाव है। पवन पारिवाह पर, पवन पारिवाह पर यानी पवन बादलों पर, पारिवाह यानी बादल पर, और शंभु रतिना पर, दतिना यानी जो दति के दति के जो पति है उनके ऊपर, अर्थात जो कामदेव जी है उनके ऊपर शंभु यानी शिव जी का क्या होता है, प्रभाव होता है। <clears throat> उसके बाद में जो सहस्त्र बाहु पर, सहस्त्र बाहु एक राक्षस था जिसको किसने माना था, दामदेव राज यानी जो मतलब वो दाम के पूर्वज वो थे ना, क्या नाम था उनका, अरे यार परशुराम, हाँ। तो जो सहस्त्रबाहु पर, जिस प्रकार से सहस्त्रबाहु यानी सहस्त्रबाहु जिसकी सहस्त्रों भुजाएं थी, उस पर किसका होता है, राम द्विगराज यानी राम के पूर्वज जो कि थे आ, वो ब, आ, क्या नाम था उनका, अरे यार वापस भूल गया। जो सहस्त्र बाहु पर राम द्विगराज है, अर्थात जिस प्रकार से सहस्त्र बाहु पर किसका होता है, राम द्विगराज यानी परशुराम का प्रभाव होता है, उसी प्रकार जो शिवाजी है उनका किस पे, पातशाहियों पर प्रभाव रहता है। दावा द्रुम दंड पर यानी जो दावा यानी दावानल होता है यानी जो जंगल होता है उसके अंदर लगने वाली आग का द्रुम दंड यानी पेड़ों के समूह पर, और चीता मृग झुंड पर, चीता का किसके ऊपर प्रभाव होता है, मृग के झुंड होता है उसके ऊपर होता है प्रभाव। और उसके बाद में भूषण वितुंड पर, भूषण वितुंड यानी हाथियों के समूह पर जैसे मृगराज यानी शेर का प्रभाव होता है, प्रभाव होता है या फिर दबदबा होता है। उसके बाद में तेजतम अंश पर, उजाले का जैसे अंश यानी अंधेरे के ऊपर है ना, तेजतम अंश पर जिस प्रकार से उजाले का अंधेरे के ऊपर प्रभाव होता है। और कान्हा जी में कंस पर, काने का कान्हा यानी श्री कृष्ण जी का जैसे कंस के ऊपर होता है। यो मलेच्छ वंश पर, उसी प्रकार से मलेच्छ वंश पर यानी मुगलों के वंश पर शेर शिवराज हैं यानी शेर शिवराज यानी शिवरा शिवाजी हैं। उसके बाद में गरुड़ को दावा जैसे नाग के समूह पर, गरुड़ यानी जो इंद्र की सवारी होती है गरुड़, उसका दावा होता है यानी दावा यानी प्रभाव होता है जैसे नाग के समूह पर, नाग के समूह पर जैसे उसका। और दावा नागजू पर सिंह सिरताज को, नागजू यानी हाथियों के समूह पर सिंह सिरताज को यानी जो शेर होता है उसका जैसे दावा होता है। दावा पुरहुत को पहाड़न के कुल पर, पुरहुत यानी जो इंद्र है उसका होता है जैसे कि दावा पहाड़ों के कुल पर। फिर उसके बाद में दावा सभी पक्षिन के गोल पर, जैसे सभी पक्षियों के गोल पर यानी पक्षियों के जो झुंड होता है उसके ऊपर बाज का दावा होता है। उसके बाद में भूषण विथुंड, भूषण भूषण अखंड नवखंड महीखंड में, भूषण जी कहते हैं कि अखंड नवखंड महीखंड में जो नौ खंड है, नौ जो ग्रह हैं, मई खंड मईमंडल में मईमंडल में जो नौ ग्रह हैं उनके ऊपर यानी जो सारी की सारी जगह क्या होता है, तम पर दावा जैसे रवि किरण समाज को, जैसे कि जैसे रवि कर, रवि किरण यानी सूरज की जो किरण होती है वो सारी की सारी वहाँ हर जगह पहुँचती है। तो सूरज की किरण का प्रभाव जैसे कि जैसे नौ ग्रहों पर होता है वैसे के वैसे शिवाजी का भी उनके ऊपर, मुगलों के ऊपर है। पूरब से पूरब पूरब पछाव, पूरब पछाह देश, पूरब से पश्चिम के देश, है ना, दक्षिण से उत्तर लो और दक्षिण से उत्तर तक के ले लो। उसके बाद में जहाँ पातशाही, जहाँ पे भी वो पातशाही अर्थात जो दुष्ट लोग हैं, तहाँ दावा शिवराज को, वहाँ पे दावा यानी प्रभाव है या दबदबा है किसका, शिवराज को, शिवाजी का। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को दबा देना हमारी आगे आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। Thank you, good bye.
तो तू बच्चों गंवार वो अपने मन को गवार बोलते हुए बोल रहा है कि को तूने टच किया, अर्थात मैंने जो काम ना करने के लिए कहा था उसको तो तूने किया।